नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। तो कैसे हैं आप सब? तो अगर मैं आपको कहूँ कि आपको एक एट जी बी रैम और two fifty six G B S S D के कॉन्फ़िगरेशन वाला लैपटॉप मिल जाएगा अंडर ट्वेंटी फाइव के आपके बजट में, तो आप क्या कहेंगे? अच्छा, एक काम करते हैं, आप पहले ज़रा एक बार इस लैपटॉप को देख लीजिए। ये है AVITA की तरफ से एक नई ऑफरिंग जो आपको अंडर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में एक बजट फ्रेंडली लैपटॉप ला के देता है। वो बात और है कि इसमें आपका ए पी यू प्रोसेसर है, लेकिन बात वही है कि A P U A six processor के साथ भी ये आपको काफ़ी अच्छी कंप्यूटिंग और जो बेसिक आपके ऑफिस टास्क हैं उसके लिए प्रोवाइड कर सकता है एक बहुत ही अच्छा एनवायरनमेंट। चलिए फटाफट एक बार बात करते हैं कि ये लैपटॉप दिखता कैसा है। तो बॉक्स की पैकेजिंग नॉर्मल थी जैसे AVITA की थी, और मैं उस पर ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। तो आपको मिलता है बॉक्स के अंदर सिर्फ एक ये चार्जर, जो कि मेरे ख्याल से आपका 12 वोल्ट और 2 एम्पियर को सपोर्ट करता है। ऑफ कोर्स चाइनीज़ है, लेकिन आपको ये समझना पड़ेगा कि AVITA मेरे चैनल पे कई बार आ चुका है, काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है, आपको बजट में काफ़ी अच्छे स्पेसिफिकेशंस देता है। तो फटाफट एक बार ये लैपटॉप को ओपन कर लेते हैं, और उससे पहले एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपकी AVITA की ब्रांडिंग है। इस तरफ आपको सिर्फ एक यूएसबी पोर्ट देखने को मिलता है और एक आपका जो हेडफोन जैक है वो आपको मिलता है। पीछे की तरफ कोई भी आपका पोर्ट नहीं है। अगर आपको याद होगा तो AVITA एसेंशियल में जो दो यूएसबी पोर्ट्स हैं वो पीछे की तरफ हैं और वो काफ़ी इनकन्वीनियंट थे टू बी क्वाइट ऑनेस्ट। यहाँ पे आपको इस तरफ आपको मिल जाता है एक U S B three point O port, एक आपका जो H D M I adapter है वो, और एक आपका टाइप सी पोर्ट, और साथ में यहाँ पे आपका लगेगा चार्जर। और अगर मैं यहाँ पे अगर मैं इसके नीचे की बात करूँ तो यहाँ पे आपको एक प्रॉपर एसी वेंट दिया हुआ है। बाकी हम इसकी परफॉर्मेंस को देखेंगे कि जो हीट एग्जॉस्ट है वो कितना अच्छा है और लॉन्गर रन में हमको प्रॉब्लम होगी या नहीं होगी। इसका मॉडल है AVITA Pura E notebook PC। और एक बार मैं फटाफट इसकी स्पेसिफिकेशंस के बारे में आपके साथ बात कर लेता हूँ। इतना मैं इसको बूटअप लगा देता हूँ और आपको मैं दिखाता हूँ कि इसका कीबोर्ड का फील कैसा है। वन हैंड ऑपरेशन इसमें है या नहीं? वेल, इतना यहाँ तक तो ये ओपन हो रहा है वन हैंड पे, तो ये तो मैं कह सकता हूँ। और अच्छा, अब ये थोड़ा सा उठने लग गया है। 14 इंच की इसकी स्क्रीन है और A M D A six का इसमें प्रोसेसर है। और अगर आप यहाँ पे देखेंगे काफ़ी अच्छा आपका जो एक देखिए क्या होता है ना कि 14 इंच के लैपटॉप में प्रॉब्लम ये आती है कि जो कीबोर्ड है वो थोड़ा बहुत क्रैम्प कर दिया जाता है। वैसे यहाँ पे आपका मतलब नमपैड नहीं है, मेरे हाथ थोड़े से मतलब एवरेज साइज़ के हैं तो मुझे कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर मैं बिल्कुल ये देखिए, अगर मैं बिल्कुल अपने पाम रेस्ट पे अगर मैं यहाँ पे रख के अगर मैं जो सबसे अपनी टॉप की अगर की है उसको मैं जाऊँ तो वो लगभग मैं उसको छू सकता हूँ, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। एक बार ज़रा इसको बूटअप कर लेते हैं और इतना बात करते हैं इसकी स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो वो यहाँ पे आपको आपकी स्क्रीन पे वो दिख रही होंगी। विंडोज़ 10 होम है इसमें, A M D A six nine two two zero E का प्रोसेसर है, डिस्प्ले 1366 और टाइम 768 एच डी वो डिस्प्ले है। टू फिफ्टी सिक्स जी बी की एस एस डी है और एट जी बी की D D R four RAM है। शेडो ग्रे इसका कलर है। अब आप लोग बोलेंगे कि यार प्रोसेसर देख के मज़ा नहीं आया। देखिए बात प्रोसेसर की है और बात बजट की भी है। कई लोग मुझे ये कह रहे थे, ये देखिए यहाँ पे एक्चुअली क्या कि थोड़ा सा मेरी मेरे मतलब कंस्ट्रेंट्स हैं कि मैं इतना ज़्यादा मैं लैपटॉप को मैं फ्लिप नहीं कर सकता। मैं एक्चुअली ये दिखाना चाहता था कि जो सबसे मेजर जो कंसर्न जो मेरे पास आ रहे थे वो दो आ रहे थे कि सर ये स्टूडेंट्स के लिए हमको अंडर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में लैपटॉप चाहिए। तो कई लोग मतलब कि क्रोमबुक के लिए कह रहे थे। और अभी अगर आप फ्लिपकार्ट पर जाएंगे तो आपको अराउंड ट्वेंटी वन या ट्वेंटी टू में मिल जाएगा विद डिस्काउंट। तो काफ़ी अच्छी डील है अगर आप इसको लेना चाहें। और अगर आपके कोई भी डाउट्स हैं या कमेंट्स हैं तो आप ज़रूर मुझे वो ज़रूर बताइएगा। वीडियो मैंने ब्रीफ इसलिए रखी है क्योंकि देखिए ज़्यादा इसके बारे में बात करने का कोई फ़ायदा नहीं है। पहले इसको यूज़ करेंगे, इसको टेस्ट करेंगे और कमेंट सेक्शन में जो जो आपके को डाउट्स आएंगे हम उसको देखेंगे। लेकिन तीन लोगों के लिए ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। जैसे मैं, मेरा ज़्यादातर वो टीचिंग का काम है, चाहे वो ऑनलाइन टीचिंग हो या कुछ मेरे वर्ड डॉक्यूमेंट्स पे काम करना हो, चाहे वो वर्ड प्रेस पे काम करना हो। दूसरा, अगर आप एक स्टूडेंट हैं और अगर आप एक चाहते हैं कि अंडर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में आपको एक अच्छी स्पीड और रैम के साथ आपको एक काफ़ी अच्छा एनवायरनमेंट मिले कि you know parents पे ज़्यादा बोझ ना पड़े, ये सबसे राइट चॉइस है। अगर आप वर्क फ्रॉम होम तो खैर अभी है नहीं, लेकिन you know अभी भी कई लोग ऐसे हैं कि जो एक तरीके से आपकी फ्रीलांसिंग में आ रहे हैं। तो अगर आपका बहुत ही ज़्यादा ग्राफिक और डेडिकेटेड काम नहीं है लाइक गेमिंग वेमिंग एंड ऑल, तो आप इसको बहुत ही आसानी से ले सकते हैं। अंडर वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में ये मेरी सबसे बेस्ट पिक है। मैं इसे क्रोमबुक से भी ऊपर रखूँगा बिकॉज क्रोमबुक में कहीं ना कहीं आपकी वो लिमिटेशंस थी। आ, इसमें दो चीज़ें मैं चेक करूँगा, जैसे कि a very good mentor of my Acharya ji asked me कि जो वेब पे जो डिज़ाइनिंग है या जो वर्डप्रेस पे काम है उसके लिए हम अंडर वो ट्वेंटी फाइव में क्रोमबुक लें या कोई टैबलेट लें। तो मैं कहूँगा आचार्य जी आप ये एक बार मैं आपको इसका रिव्यू दे दूँगा, एक लॉन्गर रिव्यू, ये काम ज़रूर करेगा because eight G B RAM है, to fifty six G B की मेमोरी है। तो मेरे ख्याल से जो भी आपका जो बेसिक फंक्शनिंग है वेबसाइट का या जो भी आपका ऑफिशियल काम है एक्सेप्ट रनिंग द सॉफ्टवेयर्स, ये बहुत ही ईजिली कर लेगा। और दूसरा जो मैं जो मुझे बार बार लोग कहते हैं कि क्या विंडोज़ इलेवन का सपोर्ट आएगा, बिकॉज विंडोज़ इलेवन का सपोर्ट आने के बाद क्या हो जाएगा कि आपके नॉर्मल लैपटॉप में और क्रोमबुक का जो अंतर है वो थोड़ा सा एक हद तक कम हो जाएगा। तो मेरे एच पी के वो लैपटॉप में मैं विंडोज़ इलेवन है, लेकिन देखिए एक चीज़ क्या होती है मैं आपको बताता हूँ, वो बेशक एट्थ जनरेशन है, आई सेवन है, रैम उसमें बहुत अच्छी है, लेकिन with the passage of time वो धीरे धीरे स्लो होता जा रहा है। और अभी मैंने एक बहुत ही अच्छा एक्सपेरिमेंट किया था कि मैंने एच डी डी को एस एस डी से कन्वर्ट किया था, मतलब मैंने उसको चेंज किया था अपने फादर के पीसी में, और वो काफ़ी अच्छा चला है। So thank you so much guys, आपने मुझे इतनी इतनी देर तक मतलब कि इसको सुना, देखा, और अगर आप लास्ट तक आएँ तो मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर पसंद आए तो लाइक करें, नहीं पसंद आए तो वो डिसलाइक करें, लेकिन बता के ज़रूर जाएं कि क्या इंप्रूव करें और क्या आपके डाउट्स हैं, आप क्या इस पर वो चेक करना चाहते हैं, आप हमें ज़रूर बताइएगा। अपना ख्याल रखिए दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।